हलो फ्रेंट्स वागात है आप सबका मेरे चैनल में तो दोस्तों आज मैं आपको एक शांदार अन्डॉक्सिंग करके दिखाने माला हूँ एक शांदार चीज की चीज की काफी दिनों से इंतजार मेरे को था मेरे मोटो व्लॉगिंग का बहुत ज्यादा प्राब्लम होता था अब उस चीज का हो चुका है समधान और अब मेरे जितने भी व्लॉग्स आपको मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और पाए हमारे वीडियो सबसे पहले फ्रेंड्स लेट्स बिगिन और इस पूरे वीडियो को एंड तक आप ज़रू देखें आपको मैं पूरे डिटेल्स इसके बारे मैं आपको बताऊंगा तो चलिए करते हैं वीडियो की शुरुआद तो फ्रेंड्स यह है आपका इस पड़ा क्या इसका इससिफिगेशन से और इसको कैसे फिट अप करना है तो चलिए करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग तो आपको यह कुछ इस पकार के केस में यह मिल जाता है तो दोस्तों ये देख सकते हैं आप इसमें काफी कुछ study material ये इसके manuals वगर आपको इसमें मिलते हैं जिसको आप आराम से बैट के पड़ भी सकते हैं ये देखिए user guide आपको यहाँ पर मिल जाती है और आपका ये रहा आपका main gopro का media mod तो दोस्तों ये देख सकते हैं इसमें दोस्तों अगर इसके specifications के आप बारे में आपको मैं बताओं तो यह आप देख सकते हैं इसमें आपको shotgun mic मिलता है shotgun mic mainly जो उसका use होता है आपकी audio quality को शांदार करने के लिए उसका use किया जाता है ये आप देख सकते हैं front facing आपको यहाँ पे मिल जाता है shotgun mic आपको मिलता है और अगर आप rear में देखेंगे दोस्तों तो ये आप देख सकते हैं rear में भी आपको shotgun mic आपको यहाँ पे मिलता है और अगर और इसके details के बारे मैं आपको बताऊं तो इसमें आपको 3.5 mm jack मिलता है USB-C port मिलता है और HDMI port भी आपको मिल जाता है आपका USB-C type का port आपके power bank से connect हो जाएगा power bank से आप इसको आराम से connect करके इसको on the go charge कर सकते हैं और यह जो आप देख रहे हैं यह आपका शू板 है को बूर्ड शू माूंट को जाता है जो कि आप वहाँ पर fix कर सकते हैं इसमें मॉड्स के बारे में आपको मैं बताओं तो इसमें आपका एक लाइट मॉड भी आता है या तो आप यहां पे लाइट को फिट कर लीजे या इधर उपर में लाइट को फिट कर लीजे और या तो यहां माइक फिट कर लीजे या इस पोजिशन में आपको माइक फिट क वो भी आपको मैं बताता हूँ, लेकिन box में और भी कुछ चीजे हैं, उसके बारे मैं भी आपको मैं बता देता हूँ, यह देख सकते हैं, आपको इसमें मिल जाता है यह screw, यह आपको screw इसमें मिलता है, hero 8 की तरफ से, hero की तरफ से, जो कि आपके accessories में included है, यह आपको 7 में ही म mount आपको मिल जाता है, जो कि आपका helmet में इसको mount कर सकते हैं, यह देख सकते हैं, गोप्रो की branding आपको मिलती है, दोस्तों, गोप्रो की quality बहुत शांदार रहती है, आपको कभी भी किसी प्रकार के सोचने की जरूद नहीं मिली, यह देख सकते हैं, गोप्रो की branding आपको मिल ज और आराम से आप इसको mount कर सकते हैं, तो चलिए इसको रखते हैं side में, और यह आपका modes आप यहाँ से change कर सकते हैं, तो चलिए इसको करते हैं box को, इसके cover को open, तो यह आप देख सकते हैं दोस्तों, इसको, यह जो clit दिया है, यह वाला clit दिया है, यह वाला clit इसको आप तो दोस्तों ये देखी सकते हैं ये आपका open हो चुका है हमारा media mod का ये वाला जो देख सकते हैं ये portion ये portion जो है आपके hero 8 में जाके fit हो जाएगा उसका जो port उससे वो fit हो जाएगा तो आईए मैं आपको इसको लगा के दिखाता हूँ ये कैसे इसका arrangement होता है तो friends ये रहा गोप्रो का hero 8 ये देख सकते हैं gopro hero 8 black तो friends सबसे पर आपको क्या करना है इसका ये वाला जो इसमें धीरे से इसको ऐसा fit up आपको इसमें करना है ये देखिए मैं धीरे दीरे इसको fit up करता हूँ बिल्कुल smoothly fit up आपका हो जाता है ये देखिए दोस्तों और आपको वो जो port है वो इसमें अंदर इसका ठीक से ये अंदर जाना चाहिए हलका साब इसको ऐसा प्रेस जाता है तो आई ये इसमें अपडेट मंग रहा है क्या फ्रेंड्स हमारा अपडेट हो चुका है एक्शली किया है तुड़ा अपडेट इसमें मंग रहा था तो मैंने इसको अपडेट किया तो दोस्तों ये आप देख सकते हैं मीडिया मौड जो है अब connected हो चुका है और चली आपको मैं इसको दिखावी देता हूं कि ये कैसे connect हुआ है तो सबसे पहले friends आपको जाना है preferences में और preferences में आप जैसे ही जैसे जाएंगे preferences में जाने के बाद तो preferences में आपको जाना है Input Output में जाना है आपको तो यह आप देख सकते हैं Friends, क्या आप देख रहे होंगे Media Mod देखे, Media Mod आपको Clearly दिख रहा है Audio Input Media Mod तो Friends, आप मारा Connect हो चुका है Media Mod से GoPro Hero 8 तो दोस्तो यह वीडियो आपको कैसा लगा जरूर आप हमें बताएं और मैंने briefly इसको explain किया है, ज्यादा खुछ इसमें ऐसे बताने लाग और था नहीं, तो दोस्तो अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है, तो तुरंद राइडर रचीत को follow करिए, और हमारे वीडियोज पाएं सबसे पहले, तो दोस्तो अगर इसके price की बात करें तो यह मेरे को पड़ा है, 6400 का, यह मैंने इसको राइपूर 36 गड़ से purchase किया है, और यह online available नहीं था, इसकर मेरे को इसको offline shop से लेना पड़ा, thank you friends for watching this video